Hello friends, welcome to our channel Study Record. आज हम 30 नवंबर 2018 के Current Affairs डिस्कस करेंगे। आज का सेशन स्टार्ट करें उससे पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारे बनाए हुए वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे जो भी नए वीडियोस हैं वो आपको मिलते रहें। तो आज हम डिस्कस करेंगे current affairs thirtieth of November 2018 यानी कि 30 नवंबर 2018 के। हमारे आज के सेशन का पहला क्वेश्चन हम करें उससे पहले हम क्विज क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि हमारे लास्ट वीडियो में पूछा गया था। तो क्विज क्वेश्चन था, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लोक साइकिल शेयरिंग परियोजना और एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? मैं एक बार और क्वेश्चन रिपीट करती हूँ। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लोक साइकिल शेयरिंग परियोजना और एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? इसका करेक्ट आंसर है उड़ीसा। तो हाल ही में उड़ीसा में कुछ गतिविधियां हुई हैं, हम एक बार उन सभी गतिविधियों पर नज़र डाल लेते हैं। उड़ीसा सरकार ने एक नए जैव प्रौद्योगिकी नीति 2018 की घोषणा की है। उड़ीसा राज्य की विधानसभा ने सर्वसम्मति से विधानसभाओं और संसदों में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण के लिए एक प्रस्ताव पारित किया है। उड़ीसा ने सौर जल निधि योजना शुरू की गई है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने प्रारंभिक चेतावनी प्रसार प्रणाली और जन संदेश प्रणाली की शुरुआत की। आइए उड़ीसा के कुछ स्टैटिक फैक्ट्स हम डिस्कस कर लेते हैं। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक और वहाँ के गवर्नर गणेशी लाल और उड़ीसा में ही famous Konark sun temple situated है। तो हम बढ़ते हैं आज के सेशन के पहले क्वेश्चन में। हाल ही में किस मंत्रालय ने भाषा संगम नामक एक पहल शुरू की है? हाल ही में किस मंत्रालय ने भाषा संगम नामक एक पहल शुरू की है? ऑप्शंस हैं वित्त मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, गृह मंत्रालय या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है मानव संसाधन विकास मंत्रालय। तो आइए इस भाषा संगम के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी कि Ministry of Human Resource and Development ने भाषा संगम नामक एक पहल शुरू की है। भाषा संगम स्कूलों और शैक्षिक संस्थानों के लिए एक कार्यक्रम है जो भारतीय भाषाओं में छात्रों को बहुभाषी एक्सपोजर प्रदान करता है। ये पहल 22 नवंबर 2018 को एक भारत के तहत शुरू की गई थी और 31 दिसंबर 2018 तक जारी रहेगी।
हम बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में भारतीय नौसेना और यूनाइटेड किंगडम की रॉयल नेवी ने कहाँ पर कोंकण 2018 अभ्यास शुरू किया है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, गुजरात, गोवा या राजस्थान। इसका करेक्ट आंसर है गोवा। कोंकण 2018 के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। भारतीय नौसेना यूनाइटेड किंगडम की रॉयल नेवी ने गोवा में कोंकण 2018 अभ्यास शुरू किया। द्विपक्षीय अभ्यास दोनों नौसेनाओं के लिए समय समय पर समुद्र और बंदरगाह पर अभ्यास का एक मंच प्रदान करता है ताकि अंतःक्रियाशीलता का निर्माण और सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा किया जा सके। रॉयल नेवी का प्रतिनिधित्व एच एम एस ड्रैगन द्वारा किया गया था और भारतीय नौसेना का प्रतिनिधित्व आई एन एस कोलकाता के द्वारा किया गया। इसके साथ ही हम गोवा के कुछ स्टैटिक पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। गोवा की कैपिटल है पणजी। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है मनोहर पर्रिकर और यहाँ के गवर्नर है मृदुला सिन्हा। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ पर वैश्विक विमानन शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा? ऑप्शंस है मुंबई, हैदराबाद, नई दिल्ली या जयपुर। करेक्ट आंसर है मुंबई। जनवरी 2019 में मुंबई में दो दिवसीय वैश्विक विमानन शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। यह शिखर सम्मेलन Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry या यानी कि फिक्की के सहयोग से नागरिक उड्डयन मंत्रालय और Airport Authority of India that is A I A A I द्वारा आयोजित किया जाएगा। इस शिखर सम्मेलन का विषय flying for all specially for the next six billion है। तो ये कुछ स्पेशल पॉइंट्स थे वैश्विक विमानन शिखर सम्मेलन के, तो इन्हें याद रखिए। स्पेशली जो इसका, इस शिखर सम्मेलन का जो विषय है, जो सब्जेक्ट है, that is flying for all specially for the next six billion, ये important है। आइए हाल ही में मुंबई में कुछ important गतिविधियां हुई हैं कुछ, तो हम उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। मुंबई में चौथी नीति आयोग विकास अनुसंधान केंद्र वार्ता आयोजित की गई। ये याद रखना पड़ेगा कि मुंबई में चौथी नीति आयोग विकास अनुसंधान केंद्र वार्ता आयोजित की गई। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हरसिमरत कौर बादल महाराष्ट्र के दूसरे मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया। आइए महाराष्ट्र के कुछ स्टैटिक टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं। महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई। यहाँ के चीफ मिनिस्टर है देवेंद्र फडणवीस और महाराष्ट्र के गवर्नर है सी विद्यासागर राव। आइए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में भारत और किस देश ने निर्यात के लिए स्वच्छता और निरीक्षण आवश्यकताओं पर एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस हैं नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश या चीन। सही आंसर है चीन।
दोनों देशों के बीच ये जो प्रोटोकॉल हुआ है या है तो उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। 28 नवंबर 2018 को भारत और चीन ने निर्यात के लिए स्वच्छता और निरीक्षण आवश्यकताओं पर एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं। ये प्रोटोकॉल भारत को चीन में मछली भोजन और मछली के तेल का निर्यात शुरू करने में सक्षम करेगा। चीन ने अब तक भारत द्वारा मछली भोजन और मछली के तेल के निर्यात की अनुमति नहीं दी है। चीन एक सौ तिरालीस point two nine million US dollar के मछली के तेल का आयात करता है। हाल ही में चीन में कुछ घटनाएँ घटित हुई हैं, कुछ वहाँ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं तो हम हम उन्हें एक बार डिस्कस कर लेते हैं। चीन ने एक कृत्रिम सूर्य बनाया है। भारत और चीन ने बीजिंग में नौवीं वार्षिक रक्षा और सुरक्षा वार्ता आयोजित की। भारत ने शंघाई में चीन की पहली अंतर्राष्ट्रीय आयात प्रदर्शनी में भाग लिया। चीन के चांगशा में कृषि और ग्रामीण विकास पर 20 से अधिक देशों ने चांगशा घोषणा पर हस्ताक्षर किए। चीन फ्रांस ने समुद्र विज्ञान उपग्रह लॉन्च किया है। आइए चीन के कुछ स्टैटिक पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। चीन की कैपिटल है बीजिंग। चीन की करेंसी है renminbi and it is also known as Chinese yuan. वहाँ के प्रेसिडेंट हैं जी जिनपिंग। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य अखिल भारतीय आपातकालीन नंबर 112 लॉन्च करने वाला पहला राज्य बना? ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक बार और मैं इसे रिपीट कर देती हूँ। हाल ही में कौन सा राज्य अखिल भारतीय एकल आपातकालीन नंबर 112 लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया? हमारे ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या अरुणाचल प्रदेश। हमारा करेक्ट आंसर है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश अखिल भारतीय एकल आपातकालीन नंबर 112 लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया। इस परियोजना के तहत 12 जिला कमांड सेंटर के साथ शिमला में एक आपातकालीन प्रतिक्रिया केंद्र स्थापित किया गया है। ईआरसी को आपातकालीन सेवाएँ प्रदान करने के लिए पुलिस, आग, स्वास्थ्य और महिला हेल्पलाइन नंबरों के साथ एकीकृत किया गया है। आइए इसी के साथ हिमाचल प्रदेश में हुई कुछ घटनाओं के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। हिमाचल प्रदेश में छः दिवसीय श्री रेणुकाजी मेला शुरू हुआ। हिमाचल प्रदेश ने राज्य में सशक्त महिला योजना को लागू करने के लिए मंजूरी दे दी है। हिमाचल प्रदेश के कुछ स्टैटिक पॉइंट्स हैं। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल शिमला।
हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है शिमला। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं जयराम ठाकुर, गवर्नर आचार्य देवव्रत। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसको कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय कौशल विकास निगम का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं मनीष कुमार, मोहन सिंह, ए एम नायक या इनमें से कोई नहीं। हमारा करेक्ट आंसर है A M Naik. A M Naik को कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय कौशल विकास निगम यानी कि एनएसडीसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वे लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड के समूह अध्यक्ष हैं। एनएसडीसी का उद्देश्य उद्देश्य बड़े गुणवत्ता वाले और लाभकारी व्यावसायिक संस्थानों के निर्माण से कौशल विकास को बढ़ावा देना है। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन से शहर में C S I R microbial प्रौद्योगिकी संस्थान C S I R I M tech एक high end skill development centre स्थापित करेगा? मैं क्वेश्चन एक बार और पढ़ देती हूँ। हाल ही में कौन से शहर में C S I R microbial प्रौद्योगिकी संस्थान एक high end skill development centre स्थापित करेगा? ऑप्शन है भोपाल, जयपुर, गांधीनगर या चंडीगढ़। इसका सही आंसर है चंडीगढ़। आइए इसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। सी एस आर माइक्रोबियल प्रौद्योगिक संस्थान चंडीगढ़ में high end skill development centre स्थापित करेगा। ये केंद्र अग्रणी जर्मन विज्ञान और प्रौद्योगिकी कंपनी मेर्क के साथ साझेदारी में स्थापित किया जाएगा। आइए इसके साथ ही हम पंजाब में हाल ही में जो कुछ गतिविधियां हुई हैं हम उनमें एक बार नज़र डाल लेते हैं। पंजाब पुलिस ने केंद्रीय गृह मंत्रालय का अपराध और आपराधिक ट्रैकिंग नेटवर्क और सिस्टम पुरस्कार जीता। रोबोटिक डायनासोर पर भारत की पहली गैलरी का उद्घाटन पंजाब के कपूरथला में पुष्पा गुजराल विज्ञान शहर में हुआ। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पंजाब सरकार ने किसानों के मुद्दों को हल करने और राज्य में भूजल स्तर को कम करने के लिए इजराइल के साथ चार एमओयू पर हस्ताक्षर किए। पंजाब में हुक्का बारों को स्थायी रूप से प्रतिबंधित कर दिया है। आइए पंजाब के कुछ स्टैटिक पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। पंजाब की कैपिटल है चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर अमरिंदर सिंह और वहाँ के गवर्नर है वीपी सिंह बंदोरे। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे यूपीएससी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? हमारे ऑप्शन है स्मिता नागराज, अरविंद सक्सेना, भीमसेन बाससी या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर है वो है अरविंद सक्सेना।
28 नवंबर 2018 को भारत के राष्ट्रपति ने अरविंद सक्सेना को केंद्रीय लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी का अध्यक्ष नियुक्त किया है। उनकी नियुक्ति की अवधि पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने या अगले आदेश तक 7 अगस्त 2020 तक होगी। वे 8 मई 2015 को सदस्य के रूप में यूपीएससी में शामिल हुए थे। यूपीएससी में सदस्य के रूप में शामिल होने से पहले वह एविएशन रिसर्च सेंटर यानी कि एआरसी के निर्देशक के रूप में काम कर रहे थे। हमारा अगला क्वेश्चन है, फिलिस्तीनी जनता के साथ अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर वर्ष कब मनाया जाता है? मैं क्वेश्चन एक बार और रिपीट कर देती हूँ। फिलिस्तीनी जनता के साथ अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर वर्ष कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 27 नवंबर, 28 नवंबर, 29 नवंबर या 30 नवंबर। तो हमारा करेक्ट आंसर है 29 नवंबर। हम इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। फिलिस्तीनी जनता के साथ अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर वर्ष 29 नवंबर को मनाया जाता है। 29 नवंबर 1947 को संयुक्त राष्ट्र सभा ने फिलिस्तीन के साथ विभाजन पर इस संकल्प को अपनाया था। संकल्प के तहत फिलिस्तीन में एक यहूदी राज्य और अरब राज्य की स्थापना के लिए प्रस्ताव किया गया। हमारे आज के सेशन का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन। हाल ही में सस्टेनेबल ब्लू इकोनॉमी पर पहला वैश्विक सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया? ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में सस्टेनेबल ब्लू इकोनॉमी पर पहला वैश्विक सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया? ऑप्शन है रूस, इंडोनेशिया, चीन या केन्या। तो इसका करेक्ट आंसर है केन्या। आइए इसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। सस्टेनेबल ब्लू इकोनॉमी पर पहला वैश्विक सम्मेलन 28 नवंबर 2018 को केन्या के नैरोबी में आयोजित किया गया। ये याद रखिएगा कि केन्या में भी कहाँ पे? नैरोबी। नैरोबी में ये आयो, सम्मेलन आयोजित किया गया है। इस सम्मेलन का आयोजन केन्या ने किया था। कनाडा और जापान सम्मेलन में सह मेजबान थे। सम्मेलन समुद्री और तटीय संसाधनों की रक्षा के लिए उनकी पुनः उत्पत्ति में सहायता करने के लिए प्रतिबद्ध है और ये सुनिश्चित करता है कि वे वर्तमान और भविष्य की पीढ़ियों के लिए उपलब्ध बने रहें।
आइए केन्या के कुछ स्टैटिक पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। केन्या की कैपिटल है नैरोबी, यहाँ की करेंसी है केन्यन शिलिंग और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं उहुरू केन्याटा। हमारे आज के सेशन का क्विज क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ अंतर्राष्ट्रीय गीत महोत्सव 2018 आयोजित किया जाएगा? मैं ये क्वेश्चन एक बार और रिपीट कर देती हूँ, आप इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए और जिसे भी इसका आंसर आता है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। हाल ही में कहाँ अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2018 आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन है करनाल, रेवाड़ी, रोहतक या कुरुक्षेत्र। आप इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए, इसके ऑप्शन ध्यान से सुनिए और अगर आपको लगता है कि ये क्वेश्चन आपको आता है तो प्लीज़ इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। हाँ, thank you so much everyone. I hope कि आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल स्टडी Record को सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो भी हमारे चैनल के थ्रू वीडियोस, नए वीडियोस डाले जाएंगे वो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। Thank you so much everyone, have a nice day.